Shree Shivay नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आज अष्टमी है और कल है नवमी। गुरुजी प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताया गया है कि आवश्यक रूप से अधिक मास की यह दो तिथियों में प्रत्येक व्यक्ति को दीपक लगाना चाहिए। यह दीपक सर्व कामना सिद्धि के लिए और विशेष रूप से जीवन में दुख बीमारियां कभी ना जीवन में आए उन सभी के लिए है। अभी तक अभी आप सभी ने अधिक मास का दीपदान नहीं कर रखा है तो यह दीपदान आपको जीवन में अधिक मास के पूरे दीपों का या जो है आप दान करने का सुख प्राप्त कर सकते हैं। आप सभी को संभव हो तो इन स्थानों पर जाकर दीप लगाना चाहिए, नहीं तो जो है आप सभी सिर्फ घर के मुख्य द्वार पर भी दीप लगा सकते हैं। परंतु घर के दीप लगाने की जो प्रक्रिया है वह सबसे अलग और सबसे सही मानी जाएगी, तभी जो है उपाय पूर्ण होगा, फलित होगा। कुछ गलतियां जो है पूजा पाठ के फल को खत्म कर देती हैं। तो आप शाम के समय तक जब भी आपको समय मिले ना, सांझ होने के आसपास लगा ले तो अति श्रेष्ठ इसे कहा जाएगा। जैसा मैंने बताया, यह उपाय कल नवमी के दिन भी किया जा सकता है, आज अष्टमी के दिन भी किया जा सकता है, चाहे तो दोनों तिथियों में कहें अति श्रेष्ठ होगा। इस महीने दीपदान का जितना किया जाए उतना फल प्राप्त है। अगर शाम के समय संभव हो तो आप शास्त्रों का अध्ययन करें तो उसमें कहा गया है जब दीपदान करें या विशेष पूजा पाठ के लिए हम तैयार होते हैं तो स्नान नहीं कर सकते तो पांच अंगों को जरूर धो लेना चाहिए, हाथ, पैर और मुंह, जिसे कुल्ला इत्यादि कर लेना कहा गया है, मुख को धो ले और साथ ही हाथ पैर भी धो लीजिए। इसके बाद अपने कुलदेवी देवता, अपने पितरों का आवाहन करें और कहें कि प्रभु दीपदान करने जा रही हूँ, मेरे जीवन को सफल बनाएं। अब आप सभी को आटे का दीपक बना लेना है या माटी का दीपक ले लेना है। आप सभी उसमें लंबी बत्ती का ही प्रयोग करें, अति श्रेष्ठ होगा। आप सभी जो है इसमें चाहे तो घी न होने की अवस्था में तिल्ली का तेल भी प्रयोग में ले सकते हैं। दीपक का मुख पूर्व या उत्तर दिशा की ओर हो, इस बात का ध्यान रखें। अब अगर इन स्थानों पर जा सके तो श्रेष्ठ है, नहीं तो घर पर कहाँ पर लगाना है ध्यान से सुनिए। सबसे पहले पीपल वृक्ष के सींचने का इस महीने बहुत महत्व है, तो आपको पहला दीपक पीपल वृक्ष के नीचे सभी देवी देवताओं का आवाहन करते हुए लगाना है। दूसरा दीपक श्री हरि विष्णु और महादेव के मंदिर में लगाना है। तीसरा दीपक आप सभी को आवश्यक रूप से बेलपत्र वृक्ष के नीचे लगाना है और साथ ही बहता हुआ पानी इत्यादि भी मिल जाए तो वहाँ भी लगा सकते हैं। साथ ही आप सभी को माँ तुलसी के क्यारे में दीप लगाना है और घर पर जो महादेव का, जहाँ पर आपने महादेव विराजमान कर रखे हैं वहाँ पर दीप लगाना है और साथ ही पितरों के नाम का दक्षिण दिशा की ओर मुख करते हुए आपको दीपक कम से कम इन स्थानों पर लगाना ही है। परंतु कई व्यक्ति जो है इन स्थानों पर नहीं जा पाते, शारीरिक विकृतियां हैं, समय नहीं हो पाता है और साथ ही कहीं ना कहीं हमारे जो है मौसम इत्यादि भी साथ नहीं देता। तो ऐसी स्थिति में आप सभी सुंदर भाव से, जैसा कि आटे के दीपक लगा सके तो भी श्रेष्ठ है, नहीं तो माटी के भी ले सकते हैं। आप सभी को जो है इस दीपक का मुख जो है घर के अंदर की तरफ, भगवान आएंगे ऐसे भाव के साथ घर के अंदर की तरफ लगाना है। और हमेशा अपने हाथ का दाहिना हाथ जो है पूजा के लिए सर्वश्रेष्ठ माना जाता है, तो दाहिने हाथ की ओर आप सभी दीपक लगा लीजिए आज शाम के समय।
और साथ ही दीपक लगाएं तो संभव हो तो उसके नीचे थोड़ा सा चावल या फूल का आसन भी जरूर से दे दीजिएगा, बहुत शुभ माना जाता है। और अंत में प्रभु भूल चूक के लिए क्षमा प्रार्थी हूँ, दीपदान को सफल बनाएं और इसका सुख पूरे परिवार को दे, ऐसी कामना के साथ, इस प्रार्थना के साथ आप सभी भगवान से क्षमा प्रार्थी होते हुए अपने मनोरथ सिद्ध हो ऐसा कहते हुए घर के मुख्य द्वार पर दीपक आप सभी शाम के समय लगा सकते हैं। जैसा मैंने कहा, आप सभी इस उपाय को या तो प्रदोष के दिन, मासिक शिवरात्रि, एकादशी, पूर्णिमा, अमावस्या, अष्टमी और नवमी और पंचमी, इन पांच सात तिथि जो गुरुजी ने बता रखी है, इनमें यह दीपक लगाना सर्वश्रेष्ठ कहा गया है। कम से कम पांच दीपक तो जरूर से लगाइए, इससे ज़्यादा लगा सके तो अति श्रेष्ठ है, परंतु कम से कम पांच दीपक तो हों। बस यही जानकारी थी। वीडियो उचित रही हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Shree Shivay नमस्तुभ्यम।